जब जॉब से रिज़ाइन करते हैं तो आपका जो रिज़ाइन है वो आपका एक्सेप्ट होता है। देन आपको एक एक लेटर मिलता है। उस लेटर में लिखा होता है कि जो आपका रिज़ाइन है वो एक्सेप्ट कर लिया गया है और किस तारीख से वो आपका जो रिज़ाइन है वो इफ़ेक्ट होगा। तो सबसे पहले जो आपका रिज़ाइन एक्सेप्टेंस लेटर है वो आपको यहाँ पर लगाना है। साथ में अगर आपकी कंपनी ने आपको नो ड्यूज दिया है देन वो आपको यहाँ पर साथ में लगाना है। फिर तीसरा आपका जो भी के वाई सी है उसका एक स्कैन कॉपी आपको रखना है अपने पास, जिसमें कि आपका जो वाइडली अवेलेबल है वो आधार होता है। फिर चौथा आपका जो पैन कार्ड है उसका एक आपको कॉपी रखना है और साथ में जो ये चारों आपकी चीज़ें हैं उसको आपको जो भी आपका कंसर्न डिपार्टमेंट है आपकी कंपनी में, जो कि जनरली एचआर डिपार्टमेंट होता है आपका रीजनल ऑफिस का या हेड ऑफिस का, उसको ये चारों जो आपके पेपर्स हैं उसको ईमेल के माध्यम से या फिर आप फिज़िकली बाय कोरियर या स्पीड पोस्ट भेज सकते हैं, जैसे भी आपको सूटेबल हो। तो ये आपको भेज देने हैं और इसमें आपको लिखना है कि आपने फ़िलहाल आपकी जॉब से रिज़ाइन कर दिया गया है और जो कि पर्टिकुलर डेट को एक्सेप्ट हो चुका है। तो फ़िलहाल आप जो nps है उससे एग्ज़िट करना चाहते हैं, जो अपना पैसा है वो विड्रॉ करना चाहते हैं या उससे एन्युटी लेना चाहते हैं, तो उसकी डिटेल आपको यहाँ पर डालना है। फिर उसमें लिखना है कि kindly generate claim ID for further process. जो भी अगली प्रोसेस आप करना जा रहे हैं उसके लिए आपको क्लेम आईडी जनरेट करने के लिए आपको रिक्वेस्ट अपने पर्टिकुलर डिपार्टमेंट से करनी है। जब वहाँ से आपके पास क्लेम आईडी जनरेट होकर आ जाएगी देन तब आप nps से एग्ज़िट करने का जो प्रोसेस है स्टार्ट कर पाएंगे। तो ये प्रोसेस आप कैसे स्टार्ट करेंगे, इनिशिएट करेंगे एग्ज़िट करने का, उसके बारे में हमने डिटेल में एक वीडियो बनाया हुआ है जो कि जिसका लिंक है आपके इसके डिस्क्रिप्शन में, वहाँ पर आप जाके विजिट कर सकते हैं अगर आपकी क्लेम आईडी जनरेट हो जाती है तो। Friends, thanks for watching this video. अगर आपको वीडियो पसंद आया तो उसको लाइक करें, शेयर करें, साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी करें।